स्वागत है और आज मैं बनाने जा रहें बहुत टेस्टी नाश्ता तो चलिए फ्रेंड्स बनाते हैं हम इसकी एक मैंने टमाटर लिया है हरा धनिया प्याज और पालक इनको मैंने चुटे-चुटे पीसिस में काड लिया है धिया मैं लख़ hyornil के लिए सूजी ली है, सो ग्राम के करीब सूजी और दही लीए छोटी कटोरी में , यह दो बड़े चमश दही है अब हम पाउल में सूजी डाल लेते हैं, तो राहे हैं मोटी पतली och इसमें 2 चमश दही, थोड़ा सा इसके अंदर हम पानी डाल लेते हैं मिक्स करने के लिए इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं, एक छोटा चमश नमक नमक आपने स्वादन साझ डाल सकते हैं इसमें तो इसमें कटे ही सारी सब्जी डाल देते हैं टमाटर प्याज हरा धनिया और यह पालग आप इसमें शिम्ला में इस गाजर कुछ भी आड़ कर सकते हैं अब इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं बहुत ही टेस्टी नाश्ता बनने वाला है फ्रेंड्स इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं थोड़ा साइज के अंदर हम पानी डाल लेते हैं पानी आप इतना ही डाली कि ज्यादा डो हमारा पतला ना हूँ बहुत ही टेस्टी नास्ता बनने वाला है इसको मिक्स कर लेते हैं अब हम इसको ढख कर रख देते हैं 10 मिनट के लिए जिससे की सूजी हमारी अच्छे से फूल जाएगी यह देखिए हमारी सूजी अच्छे से फूल गई है दहे भी हमारे अच्छे से मिक्स हो गया है इसको एक बार और हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं एक हम पहन लेते हैं इ बहुत ही कम देल में नाश्टा बनता है और इस तरीके से हम इसको लेके फैला देते हैं चम्चे की हल्प से इडली की तरह आप इसका साँ चमना लेजिए यह दिके फ्रेंड्स प्राई पैन में इस तरीके से फैला लेजिए स्कुलें गैस की लोगोगो पर में वां वाचा रूसटें हैं अनलम करें हैं अच्छे से थे पाखने भी यह आदेते did हैं कि separation हमार नाश्टा कितना अच्छा सिख गया है तो फ्रेंट्स मेरे इस वीडियो को लाइक शेयर और कमेंट जरूर करें सब्सक्राइब करना ना भूले और बेल आइकन को प्रेस करें जिससे आगे आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके इसको हम ढग देते हैं 10 मिल बात देखते हैं दूसरी सा M English. यह सबस्क्राइब करना नाष्टा नाश्ता है क्रिस्पी हो गया एकदम है और बहुत ही कम ते में बन जाता है कि एक इसाद यह कितना अच्छा इंग गया है बहुत ही टेस्टी बना है ऐसे हम बाकि भी बना लेते हैं यह देखिए हम इस पर बैटर डाल देते हैं है बहुत ही टेस्टी नास्ता बनता है फ्रेंड्स यह देखिए इस तरीके से दूसरा भी हम बना लेते हैं बहुत ही कम देल में बनने वाला नाश्टा है इसके चालो तरफ हम थोड़ा सा तेल डाल देते हैं और इसको भी हम ढखकर रख देते हैं पांसे दस मिनट के लिए देखिए दस मिनट बाद इसको हम पलट देते हैं एक तरफ से हमारा नाश्टा से किया है इसको भी पलट देते हैं और इसको ढखकर रख देते हैं पांस से दस मिलट के बाद देखते हैं हमारा ये नाश्ता भी छिग गया है इसको एक बार और दूसरी तरफ प्लट देते हैं ये फ्राइ पैन में हम थोड़ा सा ओल डलते हैं तड़के के लिए ये राई ली है मैंने इसको थोड़ा तड़कने देते हैं कड़ी पत्ता और जो हमारा नाश्ता था उसको हम इसमें थोड़ा सा फ्राई कर लेते हैं बहुत अच्छा टेस्ट आता है दोनों तरफ से पलटके हम इसको ढखते रख देंगे कि अच्छा नाश्ता बना है कड़ी पत्ते का बहुत अच्छा टेस्ट आता है आप इनको एक दो बार पलटकर सेखते रहें इसको ढखते रख देते हैं पांस से दस मिनट तक के लिए जिससे हमारा नाश्ता बहुत ही क्रिस्पी हो गया है इसको हमें दो तीन बार पलटकर सेखना है जैसे चारो तरफ से अच्छे से सीख जाएंगे जैसे में देखिए तुछा नाश्ता हमारा सिख घया है ऐसे हमारा जो थोड़ा सा कड़ी पत्ता डाल लेते हैं और जो बाकी का नाश्टा है उसको भी हम इसी तरीकी से इसमें फ्राई कर लेंगे तो फ्रेंड्स मेरी इस वीडियो को लाइक शेयर और कमेंट ज़रूर करें सब्सक्राइब करना ना भूले पांसे दस मिनदे बाद देखते हैं हमारा नाश्टा अच्छे से क्रिस्पी हो गया इसमें इसको हम दोने तरफ से पलटकी अच्छे से से शेख लेते हैं धक कर रख देते हैं इसे हम पांसे दस मिनदे के लिए यह देखी मेरा नाश्टा कितना अच्छा रड़ी है तो फ्रेंड्स आप भी बनाएए और थैंक्स पॉर वच्छिंग मैं वीडियो अच्छिंग मैं वीडियो